राजधानी के जवाहर सरकल थाना इलाके में कारसवार बदमाशों ने एक्ट्रेक्टर और शालक के साथ पहले मारपीट की और फिर अफरान कर ले गए इसके बदमाशों ने युवक के फोन से उसके भाई को फोन किया और फोन पे के जरीए रुपए की मां के जिस पर युवक का भाई तयार भी हो गया लेकिन बदमाशों ने फोन काट कर उसके बाद में स्विच आफ कर दिया इसके सूशना पेड़ित में पुलिस को दी जिसके बाद पुलिस ने युवा की तलाश प्रारम भी की तो वहीं बदमाशों ने युवा को सवाई माधुपूर के गंगापूर सिटी में लहुलुहान हालत में फेक कर ये फरार हो गया जिसको अस्पताल में भरती करा आगया कि जो वार्दात हुई है राज़ानी में किस प्रकार से इस ट्रैक्टर चालक को यहां पहले अपरंड किया गया उसके बाद में अचाना की फोन को स्विच आफ कर दिया गया प्रत्म रुष्टिया किस तरीके का मामला क्या फिरोती से जोड़ा मामला या फिर आप से रंज परार होगे ते जी घटना जो हुई थी वह एक्सिडेंट को लेकर के हुई थी मगर यहां पर जो बदमास थे वह तैश में आकर के शिवक का किड्नैप करके लेगे उसके साथ माल पीट की जी जी दोरान किड्नैपिंग के दोरान इन बदमास होने कार में बैठे बेटे जो के साथ माल पीट करते रहे और उसके बाद यहां पर उन्हें ने पी दिक जो भाई रौगे उसको फोन किया तिन आहने बी अधे यहां पर छूदי सो फोन किया उसके बाद प्लिस को सुझा दी जिसमें पेटियम के जरी हो रकम मंगवा रहे देंगे अगर तुम हमें पैसे देदे होगे तो मगर यहाँ पर जो युवक था जो भाई है कमरेश उसने पुलिस के साथ लगाता रहा मगर पुलिस लगाता इस बदमाश की तलास कर देंगे जब आप सुछना मिली कि एक जो इस ते जलाफ पुलिस की टीम तो सुछना मिली और इस जलाफ पुलिस की तीम हैρείं वो गंगा पर पहुँची है लेकिन यहाँ पर जो युवक का जो फ़रार जो बदमाश टे जो काराल सवर्पदमाश्ट थे dragging लग पाया है जो युवक का वो सै कुशल आप साथ जमक तो आप्र कले चल रहे हैं नाकाम रह जाए तो पुलिस को पीज करते देख लिए पर तो इस त्वह को पटक कर चलें गहांद रहे है यहां पर उस युवक को सफलता नहीं मिल जाथ आप यहांद कर देखा जा तो एक बड़ बहुत बड़ी नाकाम है। लेकिन जिस तरीके से पूरी घटना होई है दिन दहारे यहाँ पर इस युवक का किड़नेप की और किड़नेप पर लेके चलेगे तो कही ना कहीं रात्री काली जो गश्ट में दस्ता होती है उस पर भी एक बड़ा सवार्दात के अंदर बिल्कुल जैपूर से पहुंचे है स्विफ डिजायर कार थी और जब यह एक्सिडेंट हो तो उस दोरान कार सवार चार बदमाश ने पहले उसके साथ मार पीट की थी आना कि पूरे इलाके के अंदर यहाँ पर नाकाबंदी कराई थी लेकिन ताज्युत यह है कि बदमाश यहाँ से जैपूर से इतनी कड़ी विवस्ता है जहां पर 48 जगे पर जी नाकाबंदी लगाई गई और इसके बाद अगर कोई ऐसी कटना होती तो उसके बदमाश है जो युवक को जैपूर से बहार ले जाने में सफल हो गए यह अपने आपने बड़ा सवाल उट रहा है हां कि नाकाबंदी प्रणाली पर न चलते जो बदमाश यहां से बाहर निकलने में काम्याब होगे और उनको पकड़ने में नाकाम रहे बिल्कुल जाती है यादविंद्र जाना चाहूंगी जो घायल युवक है जो व्यक्ति है क्या वो बयान देनी किस्तिती में है उसने क्या जानकारी क्या सुरागों के बार बार बदम की तो ऊगे जानके मारपीट की थी कि अगतना करम है कि उसके बाद युवक्ति ते वह यहां से मारपीट करते हुए युवक को अपने साहथ कामें सब्सक्प्र हो पाटक करके लेके चले कि कई न कई आप राधिक बारदात का ओंका उनक्पवार्दात की रुप और उसके बाद, माफ कीजीएगा, और उसके बाद, फॉन को करना करता है तो चानल नौ ठी हैं, अगर कोई आसे बदमाश होते हैं निशित पर लगाता है जो इस पर खर Nation के बंद होने की चालो podstawे बimanaat पोल्ली की आपी प्रकार के बंद होने की है और प्रosh है उसकी हालत में सुधार है और पुलिस ज्वारदात के लाद में उसे पूस्ताख कर रही है पूस्ताख के बाद में उन्टमासों के बार में और अन्ने सुलाग मिलेगा बिल्कुल याद्विंद्र अगर नौसी की लो जो इस प्रकार के गैंक सकरी है वो युवाक को पुलिस प्रशासन को इस और ध्यान देनी की बहुत जोरत है बहुत शुक्रिया तमाम जानकरी के लिए साथ जुड़ने के लिए